नवास्कार दोस्तों आप सभी का स्वाकत है हमारे चैनल दहिंदी में विश्व में जिन देशों के पास सबसे ज्यादा शक्तिशाली वायू सेना है वो देश सबसे ज्यादा ताकतवर और प्रभावशाली होते हैं अपनी ताकत दुनिया को दिखाने के लिए हर देश प्रयासरत रहते हैं दुश्मन का सफाया करने के लिए फाइटर प्लेंस की मुख्य भूमिका होती हैं और आज की आधुनिक दौर में ज्यादा तर देश लडाकु जेट विमान का उपयोग लडाई या देश की सुरक्षा के लिए उपयोग करते हैं तो आई जानते हैं दुनिया के 10 बहतरीन लडाकु जेट के बारे में सबसे पहले F-35 लाइटनिंग अमेरिका F-35 लाइटनिंग विमान दुनिया का सबसे खतरनाक लडाकु जेट विमान है इसकी विचेश खासियत ये भी है कि ये रडार की पकड़ में आता ही नहीं F-35 जेट विमान को लोखिड मार्टिन द्वारा डिजाइन किया गया है ये विमान सभी फाइटर विमानों से अलग और बहतरीन है ये विमान सबसे अथिक लचीला और तकनीकी रूप से परिपक्व तथा मल्टी रोल फाइटर लडाकु जेट विमान है F-35 लाइटनिंग विमान से युद्ध शेत्र का 360 डिगरी का दिरिश्ट दिखाई देता है F-35 लाइटनिंग विमान की रेंज 1667 किलोमेटर है इसके बाद है F-22 रेप्टर विमान अमेरिका ये विमान वर्तमान में एक श्रेश्ट लडाकु जेट विमान है F-22 रेप्टर विमान की विशेश्टा ये है कि इसकी हत्यारों की डिजाइन सबसे अलग और बहतरीन है इस विमान की सिगनल इंटेलिजेंस इसे सबसे खास बनाती है इसके स्पीड F-35 लाइटनिंग 2 के मुकाबले अधिक है F-22 रेप्टर विमान का निर्मान United States of America में ही होता है इसके बाद Eurofighter टाइफून European Sung दुनिया का तीसरा सबसे बहतरीन लडाको विमान Eurofighter टाइफून विमान है ब्रिटेन, जर्मनी, स्पेन और इटली की कमपनियों ने मिलकर Eurofighter टाइफून विमान को बनाया है ये विमान दुनिया का सबसे अच्छा स्विंग लडाको जेट है इसके बाद सुखोई Su-35 रशिया दुनिया के सबसे बहतरीन लडाको जेट विमानों में सुखोई Su-35 जेट विमान भी शामिल है ये विमान लंबी दूरी मल्टी रोल जेट लडाको विमान है सुखोई Su-35 विमान सिर्फ सिंगल सीटर ही है सुखोई एक रूसी कमपनी है जिसके लडाको विमान रूस, चाइना, भारत और इंडोनेशिय सहीत कई देश उपयोग कर रहे हैं ये विमान 1400 किलोमेटर प्रती घंटे की रफ़तार से चलता है इसके बाद है बोईंग FA-18EF, सुपर हारनेट जो अमेरिका के पास है ये सुपर हारनेट विमान एक सिंगल सीटर और हावा में विशेश करतब दिखाने वाला जेट विमान है इससे देश की सुरक्षाबलों को बहुत मदद मिलती है इसके बाद है F-15 Eagle जो अमेरिका के पास है आधुनिक F-15 Eagle का निर्मान 1976 में किया गया था और ये सबसे सफल आधुनिक जेट लड़ाकू विमानों में से एक है आधुनिक F-15 Eagle में उप्योग मिसाइलों की रेंज 50 किलो मिटर तक है F-15 Eagle को कई देशों में निर्यात किया गया है जैसे की जापान, इसराइल, साओधी अरेबिया, इत्यादी इसके बाद डसॉल्ट रफेल जो फ्रांस का है डसॉल्ट रफेल दुनिया के सबसे बहतरिन जेट विमानों की सूची में शामिल है इसका डिजाइन डसॉल्ट अवियेशन द्वारा किया गया है ये सबसे अलग आधुनिक कगनीक और रफेल जोड़वा इंजन से बनाया गया है ये जेट विमान पूरी दुनिया में केवल एक देश द्वारा ही बनाया जाता है ये खोफिया कतिविधी और मोबाइल परमानू प्रतिरुधक शमता के लिए बनाया गया है इसके बाद है मिकोयन मिक 35 रशिया मिक कोर्पोरेशन ने पहली बार मिक 35 का प्रयोग एरो इंडिया 2007 के एर शो में किया था ये मिक 29M by M2 और मिक 29K by KUB का ही आधुनिक मोडल है मिक 35 को आने वाली चार पीडियों को ध्यान में रख कर बनाया गया है मिक 35 का पहला प्रोटोटाइब मिक 29M2 मोडल पर ही अधारित था इसके बाद है F-16 Fighting Falcon अमेरिका F-16 Fighting Falcon एक परिपक्प लड़ाको विमान है जिसे अमेरिकी वायोग सिना के लिए बनाया गया था शुरुआते दिनों में इसका उप्योग लड़ाको विमान के रूप में किया जाता था लेकिन बाद में दिरंतर बदलाओ और प्रोटोगी की विकास की वज़े से सभी मौसम में इसका उप्योग किया जाने लगा है 1976 से लेकर अब तक F-16 जेट विमान के 4500 से भी अधिक विमान बनाये जा चुके है और इनमें से अधिकतम विमान आज भी उप्योग में लाये जा रहे हैं परणत में हैं चेंगडू J-10 चेंगडू J-10 दुनिया में सबसे बहतरिन जेट विमानों में से एक है J-10 जेट विमान का डिजाइन चीन के पेपुल्स लिबरेशन आर्मी की वायो से नने किया है J-10 लडाकू विमान हर मौसम में ऑपरेशन करने में सक्षम है इस विमान का सबसे अधिक आयात पाकिस्तान के द्वारा किया जाता है तो दोस्तों ये थे विश्व के शीर शिद्दस लडाकू जेट विमान आपको इस जानकारी कैसी लगे हमें कमेंट में ज़रो पताईए इस विडियो को अपने दोस्तों के साथ ही बाटे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले क्योंकि हम आगी वेब से मिलेंगे इसी तरह की कुछ रोचा की चानकारी के साथ तब तक लिदीजा हमें अजासत हमारा इंतिजार कीजिए अपना खिया लखिए अवसकार जै हिन जै भारत